हाई एवरिवन, वेलकम बाग टू माई चैनल, सो आज की वीडियो में मैं आप लोगों की साथ शेयर करने जा रही हूँ, जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा, मैं कूप्स फुटवेर हॉल शेयर करने जा रही हूँ, तो चलिए वीडियो के साथ मैं कंटिन्यू बने र कूप्स ब्रैंड की है, इनका प्राइस आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा, बहुत ही अच्छे है, और इनका मटेरियल जो है, वो सॉफ्ट वेलवेट होता है, उस टाइप का है, और इनका कलर जो है, लाइट पिंक या बेबी पिंक बोल सकते है, और उपर परल डिजाइन है, जो कि बहुत ही खुबसुरत लग रही है, तो इनका प्राइस जो है, वो 479 रुपीज है, फ्लाट 50% आफ के अंदर है ये, तो इस तरह के फ्लाट जो आप कूप से पर्शेस कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है, कि कूप की सारी चीजे जो है है, मटेरियल, या फुट वियर, everything बहुत ही अच्छी क्वालिटी का आता है, बट थिंग इस दाट कि आपको एक चीजे का बहुत धियान रखना है, इस्पेशली जो कि है साइज, ह्योंकि उनका साइज जो है, यूके यूके यूएस और उनके अकॉर्डिंग, इंडिया के अकॉर्डिंग प्रॉपर्ली मेंशन नहीं है, तो मेभी आपको साइस का इशू रह सकता है, इंचेज और सेंटीमेटर में नहीं है, तो आपको यूके यूएस का, आपको हमेशा गूगल पे सर्च करके, फिरी आपको पर्चेस करना है, तो ये आपको जरूर धियान रखन हूँ, वो एक, आप फ्लैट बोल सकते हैं, और बैलीस टाइप के शेप में है, जो कि बहुत ही अच्छे है, इनका कलर बहुत अच्छा है, लाइनिंग प्रिंट का है ये, और फ्रंट में आगे नोट की तरह कुछ डिजाइन है, तो इनका प्राइस भी बहुत अफॉड़ और आप देख रहे हो कि यहां पर थोड़ा सा हील्स है, जो कि बहुत अच्छा लग रहा है, बट इस तरह के शूज आप जब भी पर्चेस करों, तो आपको एक चीज का ध्यान रखना है, कि आपको एक साइज बड़ा लेना है, और यह मैंने गलती से रॉंग साइज और कर साइज का, मैं फिर से बोल रहे हैं, आपको बहुत ध्यान रखना है, इनका डिजाइन बहुत अच्छा है, और इनकी थोड़ी सी हील्स है, तो इस तरह के शूज आप जब भी बाय करो, तो आपको साइज का स्पेशली ध्यान रखना है, एक साइज बिगर लेना है, तो मु जीन्स पर स्टाइल कर सकते हैं, बहुत ही ट्रेंडी लगेगा, अगर आप वरकिंग वोमेन हो तो भी, और अगर आप कॉलिज स्टूडेंट हो तो भी आप इसे इस तरीके से स्टाइल कर सकते हैं, नेक्स्ट अगेन मैं आपको जो दिखाने जारी है, वो भी शूज और ब कुछ, तो ये स्निकर्स जो है, मुझे बहुत पसंद आएं, इनका डिजाइन, बहुत अच्छा डिजाइन है इनका, बट अगेन, जैसा कि मैंने इसके लिए भी राइट साइज जो है, वो चूज किया था, बट फिर भी ये मुझे हलके से टाइट है, जैसा कि मैंने आपक कि जो भी साइज आता है, उससे बड़ा लेना है, तो इनका डिजाइन मुझे बहुत अच्छा लगा है, कम्फोटेबल है, लेकिन साइज अगेन छोटा हुआ है, मुझे रिसीव, और आप इस तरीके के स्निकर को जो है, जोगर के उपर या जीन्स के उपर स्टाइल कर सकत इवन आप शौट ड्रेस भी वियर करते हो, तो उसके उपर भी ये काफी अच्छे लगेंगे, मुझे इसका डिजाइन बहुत बहुत पसंद आया है, मैं आपको रिकमेंट करूँगी, कि आपको इस तरह के स्निकर एक बास जरूर ट्राइ करना चाहिए, बट साइस का आप अच्छा रखना है, नेक्स शो मैं आपको बता रही हूँ, वह है एक फ्लैट्स जो की पॉम-पॉम डिजाइन की हैं, आप देख सकते हैं, और इनके साथ में बहुत ही लॉंग लेसे आई हैं, जो आप हाई फुट में वियर कर सकते हों, तो इस तरह के पॉम-पॉम आइसा बिल्कुल भी नहीं है, की चीप क्वालिटी का है, जो आपने पे किया होता है, उसकी अकोरण इंटम परफेक्ट क्वालिटी आई-एस की, तो मुझे काफी अच्छे लगे हैं, और फ्लैट्ट 50 परसंट में आपको अपरॉक्स 500 के असपास पड़ेगा, और साइस मुझे एक्तम परफेक्ट आया है तो इस तरह के के फ्लैट्स भी आपको से ड्राइ कर सकते हैं यूनो ये मेरा फॉर्स्ट फुट्वियर हॉल है कुछ से तो मैं काफी हैपी रही हूँ बट साइस का मुझे बहुत प्रॉब्लम हुआ है तो साइस आप बिगर देखे या आप एक्सचेंज भी करा सकते हैं अगर आपको छोटा रिसीव होता है तो नेक्स जो मैं आपको बताने जारी हूँ वो है एक शूँ स्निकर बोल सकते हैं इसमें दो कलर अवलेबल है आप फाइट और वाइट तो मैंने आप फाइट पर्चेस किया है बहुत कमफटेबल है की तरह है तो एक अलग सा लुक दे रही है तो इस तरह के शूँस जो है वो आप ट्राइ कर सकते हैं आपकी शॉट ड्रेस पर जीन्स पर एक्टम परफेक्ट जाएगा और बहुत ही कमफटेबल है तो इसके लिए भी मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आप जो है इस तरह क के शूज जो है वो जरूर ट्राइ करना कूस है यूनो कूस की मैंने जैसा बताया आपको की क्लोथिंग आइटम के अलावा एवरिधिंग जो है परफेक्ट आया है तो मुझे फुटवेर हॉल से भी मैं काफी हैपी रही हूँ बट साइस का थोड़ा इशू है तो अगर आ आपके के वीडियो देखना चाहो तो भी आप मुझे कमेंट करके बताना थैंक यू गाइस मिलती हूं नेक्सट वीडियो के अंदर बाई बाई